नमस्कार, बिहार की आवाज में आपका स्वागत है। घटना से गुसाई ग्रामिणों ने सर्दार गंज चौक पर राष्ट्रिय उच्पत संख्या 28 को जाम कर प्रशासन के विरुध जंकर नारे बाजी की। को सरकारी मुआवजा देने, परिवार के 110 सिक को सरकारी नौकरे देने की मांग पर अरे थे। जाम के कारण नाशनल हाईवे के दोनों तरफ गाडियों की लंबीक तारे लग गई। मृतक की पहचान दल सेह सराय थाना क्षेत्र के मौल बीचक नवादावाड संख्या 6 निवासी राम सकून सहनी के 18 बर्श ये पुत्र दीरज कुमार के रूप में की गई है। घटना की सूचना मिलने पर थाना ध्यक्ष प्रवीन कुमार मिश्र सदल बल घटना स्थाल पर पहुँच लोगों को शांत कराने की कोशिश किये लेकिन जाम कर रहे स्थानिये ग्रामिनों और ज्यादा आक्रोशित होगे। ग्रामिनों का कहना था कि सर्दार गंज चौक पर लगे सरकारे से सी टीवी कैमरा महीनों से एखरा पड़ा है लेकिन प्रशासन के लोग इसी नहीं ठीक करवा रहे हैं। अगर सी सी टीवी कैमरा ठीक रहता तो ट्रक की पहचान कर उसे पकड़ा जा सकता था। स्थानिय लोगों का ये भी कहना था कि इनएच के दोनों और ओटो चालक अपना ओटो लगा कर रखता है जिससे सड़क ही चोड़ाई कम हो जाती है और आई दिन सड़क दुरघटना होती रहती है। ग्रामिनों ने पुलिस परशासन पर ओटो चालक से पैसा वसूली का भी आरोप लगाया है। काफी समझाने वह मुआवजा देने के बाद ग्रामिन शान्त हुए। स्थानिय पुलिस ने शव को अपने कबजे में लेकर पोस्ट मौटं हेतु सदर अस्पतार समस्तिपूर ब के लिए हमें इजाज़त दीजिए।